पूरी पेमेंट के बिना काम नहीं करेंगे यह तो मरवा के छोड़ेंगे चलो देखते हैं सुनो चीफ मिनिस्टर सिर्फ दस मिनट के लिए हाएंगे मोझे विश्वास दिलाना है कि मेरे पास बहुत सारे वोट हैं तुम्हारे पैसे मैं दे दूंगा तुम्हारे जासा पहले भी दे चुके हो इचली बार की पेमेंट अभी दख बाकी है औरे मिनिस्टर साब आ गए नारे लगाने शुरू को भाई अभी सिफ भीड जबाने के पैसे मिले हैं नारे लगाने के नहीं मित्र नमस्कार कि यह लोग हाथ कि उठा रहे हैं अरी यह लोग पॉलिटिकल रैली में आया है किसी के चोते में मेरे आथ में पैसे आते ही इनके आथ हिलने लगेंगे जिन्दाबाद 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 इंटरेस्ट है पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट नहीं बहुत आगे जाओगे एक बरहात करो इसकी नौप्री दूबाद जींदाबाद क्यारी जगा लेना चाहता है अगर अपना काम इमानदारी से करो गे तो कोई तुम्हारी जगा क्यो लें कर कि झाले बेंगा, बतस्यान के झाले जाएत है चाले जाले एक घरा जाएत है तुम्हारी साडी बहुत सुंदर है यह देखना काले केंटे तुन्हे धक्का मारने की जुर्रत कैसे कि इतने बड़े पुलिस ओफिसर पुलिस वाल है तो क्या हुआ तु जानता है मैं किसकी ओलाद हूँ मेरा बाप इधर का मिलिष्ट तु चाहे किसकी बी ओलाद हो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता वैसे भी शेर में मन् कर्यां nhणाओ घ्यागा सारा चारा यपार यह झाजाता होगा कि इसारा गुठाला इसे ने किया हूगा है इधर music Sir, आपने किसी काम से बुलाया था क्या? किसी के लिए क्राउड चाहिए? क्राउड की जरुवत नेता को होती है, मुझे प्यार के मामले में हल्प चाहिए आपको मेरी हल्प चाहिए? Hey, पोलीसी सब की हल्प करेगी, तु मेरी हल्प नहीं कर सकता है पर आप प्यार कैसे दोती कुर्ता पेनने वाला महात्मा प्यार कर सकता है तो क्या खाकी वर्दी वाला प्यार नहीं कर सकता है चल दिखाता हूँ वो, वहाँ देख वहाँ जो साडी में लिप्टी हुई एक सफेद संगे मरमर की मूर्ती दिख रही है ना ना उससे प्यार करता हूँ तो इनको पताना बहुत मुश्किल होता है स्टेप बाइस्टेप सुनो सुबा सुबा वो आपको एक मिस कॉल देगी फिर खुद की दस फोटो कीच कर वो सेल्फी फेस्बुक पर अप्लोड करेगी सेल्फी लाइक करके आप उसे फोन करेंगे तो वो फोन उठाएगी नहीं आदे घंटे बाद वो आपको फिर मिस कॉल देगी फिर आप उसे फोन करेंगे तो बात करने के बजाए वो आपको किसी लोकेशन पर मिलने के लिए बुलाएगी खाले हथ तो जाओगे नहीं, गिफ्ट तो देना ही पड़ेगी, वो खुद वहाँ लेट आएगी, फिर घर का सामान पेज कर लोन लेकर आप एक बाइक खरीद होगे, लेकिन वो सेकेंड बाइक उसे पसंद नहीं आएगी, वो कहेगी नहीं, मुझे फैंसी बाइक चाहिए, आप अपनी एक किड्नी बेज कर एक स्पोर्स बाइक ले भी आते हैं, वो भी स्पीड ब्रेकर पर वो आपकी कमर में हाथ नहीं डा लेगी, बस कंदे पर हाथ रखेगी, वो कहेगी आईब्रोस करवाने हैं, ब्यूटी पारलर ले जाओ, फिर बोनस में हैर कलरिंग, स्वि आपको कुछ नहीं मिलेगा, आपके पूरे एक साल की सालरी वो एक ही दिन में उड़ा देगी, फिर आपको पिक्चर दिखाने के बहाने कॉर्णर सीट मर बिठा कर कंदे से कंदा रख ड़ेगी, आप भी हिम्मत करके हाथ रख देंगे, कहेंगी नॉटीन पब्लिक मुझे शर्माती है, फिल्म के बाद उसे भूक लेगी, वो शेर के सबसे महंगे रेस्टरॉंट में आपको ले जाकर सब कुछ मंगा लेगी, फिर दो पीस खाकर बाकी खाना पैक कराके खुट के घर ली जाएगी, ओ माइग आप कहेंगे चलो दिन तो खत्म हो गया, लेकिन दिन क हैंड में ट्विस्ट है, और इस ट्विस्ट का नाम है डिस्को थेक, इस भयानक जगा में आप उसे लेकर जाएंगे, तो कहीं से हैंडसम आद मी आएगा, और वो सीधा आपकी गर्ल्फ्रेंड के पास आकर कहेगा, हाई है हैंडी, कम लेट्स गो फॉर डांस, पिक अप त पॉस्ट के बारे में बता कर तुमने मेरी आंक खोल दी, मुझे पास्ता नहीं खाना चाहिए, मुझे तो 24 करेट शुद्ध देसी स्टाइल के लड़की जमेगी, आज से उस हाइफाइ को टाटा बाइबाइ, मैं आप लोगों की आभारी हूँ, जो आप सब मुझे सुनने योगिना देवी जिन्दा बाइब, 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 योगिना दे अब जल्दी सावान उतार साब जी जैसे आपने कहा था ना मेरी बीवी भाग तो गई थी लेकिन एक हफ्ते में दोभी के पास से भाग के चली आई ना इसका मतलब वो गोंचु तुछ से भी गया गुजरा होगा इनकी भावी शवानी करेक्टर और तेरी बीवी केरेक्टर अब मुझे चाहे जो भी बोलो अब जोतिश विद्या सही है सब उसी से तय होता है तुझे अपनी बेकार बे मतलब भावी शेवानी पर इतना भरोसा है ना तुने मुझे क्या बोला था अगले 10 दिन मेरे लिए बुरे हैं इसलिए 20 दिन की छुटी लेनी चाहिए अभी भ आपको भारी पढ़ने वाले हैं भारी नई चाह के साथ खारिये प्रमोशन होने वाला है कमिशनर के टेबल पर मेरा प्रमोशन लेटर पढ़ा है मैं असिस्टेंट कमिशनर बनुगा मेरी बात मानिए सर अभी मंदिर में जाकर तस रप्न चढ़ाईए शनी का प्रकोब मैं नहीं डरता है सर पश्टाएंगे अवे दड़ियल कार में इसी के हवा खार है गया सर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है गाड़ी का मूँ आप किक मार के देख सर थेंक्यू सर पेरी तो साइकल चलाने वाली ओकाद भी नहीं लगती यह खटारा गाड़ी किसकी है चो अरे वो एक खतरनाक इंटर्नाशनल टेररिस्ट है तुमने उसकी मदद की तुम्हें आकल नहीं है क्या आप में अकल नहीं है क्या सर्कार ने आपको रेडियो गाने सुनने के लिए नहीं दिया मुझे मेसेज मिलता तो मैं उसे पकड़ता ना चाम एंजरी कार्टन की तरह अधिक पीछा कर रहे है यह छे महिने से चल रहा सीक्रेट ऑपरेशन है आट का अपरेशन डॉक्तर थीस मिनिट में करता है आपको एक अपरेशन करने में छे महिने कैसे लगए तुम्हें देख लूँगा निकली जैनि आपकी पागल में आकर बैट गया है सोंब मार को डि है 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 थोड़ा धीरे चलाइए नसर्थ मुझे चक्कर आ रहे है जोटे मुटे चक्कर से कुछ नहीं होगा आज मैं दई शक्कर खागे यह भी खागे है कि अगर्ण है अगर्ण ने श्री मंदिर है शाइब में लगा दीजिए अभी अगर्ण तुम कुछ भी बोला तो मंदिर के अंदर कर सारा प्रसाथ तेरे मूमें कुछ दूगा कि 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 तो भी तुझे क्यों दिखाऊ कि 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 तर्रीरिस का गेम ओवर होता अगर कर नहीं होता आपको तो चोट लग गई आप क्या पिकनिक पर जा रहे थे जा आगे बठे आपको तो पीछे बैठना चाहिए कमिश्टेर है तर्रीरिस का पीछा करने के लिए किसने का था सर मैं पोलीस वाला हूँ और इंटरनाशनल अपराधी को पकड़ना मेरा फ़स बनता है दमी तो आप मुझे डबल प्रमोशन देंगे ना डबल प्रमोशन नहीं डबल डिमोशन दूनगा आज से तो इंस्पेक्टर नहीं हवालतार होगा सर हम किसके घर के सामने चोकेदारी कर रहे हैं चलो ना दिमाग में गोबर भरा है यह मेरी सेटिंग है आपकी सेटिंग है आप खुद सौ ग्राम के और सेटिंग सौ किलो की अभे गोबर सिंगे मेरी नहीं उस टेर्रिस्ट की आइटम है वो हर महिने इससे मिलने के लिए आज की दिन यहां आता है आज आएगा तो पकड़ लेंगे अगर वो इससे मिलने नहीं आया तो आप इससे गोद ले लिए वो उसकी आइटम है और मेरी गोद पहले से हरी भरी है तो काईदे से आपको इन दोनों की शादी करवानी चाहिए मैं पंडित नहीं कमिशनर हूँ ये चारा है उस मचली को जाल में फासने के लिए वो यहां आएगा तुम उसे गोली मारोगी और मेडल मैं ले जाओंगा धाकचकी सुपर आइडिया सार लेकिन मेरा आइडिया सुपर से भी उपर तीन गुंडे जेल में प्राइम खराब चल रहा है अब देखते जा मुझे मेरा डबल प्रोमोशन मिलके रहेगा काहार अपने आप कैसे चल रहे थी सर शॉरी सर निशाना मेरा गाड़ी का पिछवाड़ा था आपका पिछवाड़ा नहीं सर करसूर आपके पिछवाड़े का है ना मास है ना मसल है कल सुबस जोर लगा ना गोली फुदक के निकल जाएगी एक तो मेरा आसन ध्रष्ट कर दिया हूपर से पंच मार रहा है यो आप सस्पेंटेंग ये खतरनाख अधियार हमने इस से बरामत किये हैं छे महिने दिन रात महनत करके हमने इस खूखार इंटरनेशनल टेरिस्ट को पकड़ा है अगर थोड़ी सी भी देरी हो जाती तो पूरी उटी तबाह हो जाए तो ठीक है सर लेकर आप ड्यूटी पर लूंगी में क्यों आए हैं ये सिंपल लूंगी नहीं बड़े-बड़ों की पुंगी वजाती है एक मिनिट एक्चुली टेररिस्ट इस वजा से पकड़ा गया सर इनों नहीं ऐसे क्या कुछ भी नहीं किया तबी तो पकड़ा गया पिछली बार की तरह कुछ करता तो ये टेररिस्ट फिर से भाग जाता क्यों बड़ा सस्पेंशन लेटर लिया अब अगले एक महिने के लिए वरदी नहीं पहन पाऊँगे मैं तो सिर्फ वरदी नहीं पहन पाऊंगा ना आप अगले तीन महिने पैंट तो क्या चड़ी भी नहीं पहन पाएंगे लुंगी में गुमना पड़ेगा सर जी पहले दो बार तो मैं तुमारी वज़से बाल बज़ गया था तीसरी बार कहा है थे मेरे दोस्स तेरी वज़से मैं सस्पेंड हो गया वरना तेरी दाड़ी के बाल में चिंचुन के निकालता है तुझे शर्म आनी चाहिए इस बास के बंबु ने तुझे पगड़ लिया इसकी तो हटियां भी तालियां बजाती है आया बड़ा तंगवाज अरे कम से कम पबलिक में तुम्हेरा नाम इज़त से लिया कर आफटरॉल आइम कमिशनर बोल रहे है अर अपने अपको कमिशनर बोल रहे है अभी देव में यह सर शनी देव के सामने दस रातनों तेल चड़ा दीजे फिर शनी का प्रकोब दूर हो जाएगा ठीके फिर फिर करने की ज़रूत नहीं है पहले मैं अपने प्रमोशन हासिल करूंगा उसके बाद कमिशनर को तमाच मारूंगा मार्चिस दे आग लगानी है अगर आपने मुझे एसी पी बना दिया तो मैं अब के लिए देशी खीके दिये मुझे तैंक यू वत लगें प्रमोशनर के लिए आग लगाई अचा तुम्हें कला की ड्यूटी ज़न कर लेता हूं जो चाहे कर ले बिटा तुम्हें उस टेर्रिस्ट की फिर से भागने में मदद की इसलिए मैं तुम्हें अभी इसी वत डिस्मिस कर दिया इतने पैसे से बंगला तो नहीं बात पाऊंगा चाही पिए बड़ी मुश्किल से तुमको ये नोकरी दिलवाई है कोई बेकोफी करके मेरा नाम खरामत कर तुम्हारा दर्बान बना दिया चिंता मत करो ये हपता खतम होते ही तुम्हारा बैड लग खतम और अच्छे दिन हुआ हुआ है हुआ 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 है अप्र हहा Hearts ऐवा ये नहीं जाती कपने उतारी है और चलिये मेरे साथ कपने उतार के नंगआं क्याân कreso Drum IT म captivity मुझे उडाया हुए तुने मुझे तुर रहे ने के भाशान दिया अभ खुधी नाश्ते में पास्ता क्रा जै हमारे हाथ में कुछ नहीं है, ये तो किस्मत है, किस्मत ने सब कुछ करवाया है, सर. किस्मत ने तेरे गले पे चाकू रख के करवाया, जूट बोल रहा है. जूट नहीं कहा रहा, सच है, सर. उस दिन में अपने गार्डन में खड़ा था, और तब मुझे वो नजर आई. बॉस करो, यहां तो बारिश हो रही है, किस्मत कहां से आई? ये तो किस्मत ही है ना, सर. बारिश एक्जाक्ली आट बजा आई, पहले याबाद में आ सकती थी, लेकिन नहीं, एक्जाक्ली तब आई, जब वो जॉगिंग करते-करते, बिल्कुल मेरे घर के सामने थी. इसकी जानकारी तो मौसम वीभग के पास ही होगी. कंटिनुए. हलो, आम संजय. इस बेवक्क की पारिश ने जॉगिंग का शेडूल खराब कर दिया. जॉगिंग करने के लिए नंगी पैर गये थे? यह तो अक्यूप्रेशर जॉगिंग है, पैरों में पथर चुपते हैं तो मसल्स और स्ट्रॉंग होते हैं. क्यों न इस घर में चले हैं? हलो, घर खुला हुआ है, तो क्या अंदर चले जाएंगे, पता नहीं किसा घर हो? जिसका भी हो, हमारी मदब तो करेगा ही ना, बहुत बारिश हो रही है, चलिया ना. नहीं, मैं घर जाते हैं. आरे, नहीं, पॉको, एक सिकन, एक सिकन. अब चला. अरे, बाई, गीली हो जाएगी, ओनर देखी का तो मारी का. बाई की तो है, गीली होगी तो गल नहीं जाएगी. आजा, आजा, चलो, चलो. पहले कभी तुम्हें उटी में नहीं नहीं देखा? मैं प्रोजेक्ट लेह आई हूँ, बॉत्मी स्टूडेंट हूँ, मेरा नाम मया है. संजे, बाई का कवर लेके कहा जा रहे हो? मा! लॉन में पानी देते वाद, तुम्हारी बाई के कवर पर एक पानी की बुन भी गिर जाए, तो सारा घर सर पर उखा लेते हो. अब कवर लेकर घुम रहे हो, तो तुम्हारी बाईक ने गिल दी हो रही है, वैसे यह लड़की कौन है? फ्रेंड है, मा. फ्रेंड है, तो इसे घर पर लेकर जाना चाहिए था ना, इस तरह बारिश में घुमने का क्या मतलब है? जल्दी से घर आ जाओ. इसे छोड़के आता हूं, मा. फ्रेंड हूं? अगर नहीं हो तो बन जाओगी ना, और बाद में… बाद में? पहले फ्रेंड तो बन जाओ ना. भीगोगी तो बीमार पड़ जाओगी. बारिश बंद हो चकी है. पॉस करो, कवर ब्लू रंका था गया? बाप प्रे, आपको तो CID में होना चाहिए था. आपको कैसे पता चला? Sanjay, एक सॉलिड ओफर मिला है. एक लड़की को उठवाना है और 25,000 रुपे एडवांस में विले है. पार्टी भार खड़िये, तु हां कहे दे. हम सिर्फ लोग सप्लाइ करते हैं, गलत काम नहीं करते हैं. जाकर पैसे लोटा दो. जाते हो इना. जाता हूं, जाता हूं, जाता हूं. क्या करना सकते बादे? हमने वो स्वामी के प्रवचन के लिए 50 भग भेजे देना, उसका पीमेंट आया है नहीं? अभी तक नहीं है. ठीक है, फिर से पेमेंट मांगो, वरना अंडे फेकने वाले बगवची. मादम, तुमारी पेमेंट वापस लेलो. हमारी प्रवचन समझे ना, सर्. सर्फ फ्लीज. तुमारी प्रवचन से बड़ी मेरी प्रवचन है. जाए, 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 जाए. जाओ भाई, एक रुकिए. सुनिए, बिनावा. माई, तहां जा रही है. हाई, संचे, तुम्हें क्या कर रहे हैं? यही तो मेरा ओफिस है, बोलो, क्या चाहिए? मेरे एक फ्रेंट है, मैटी. उसे टीना नाम की लड़की से प्यार होगी है, लेकिन टीना की घरवालों ने उसे घर के अंदर पंद करके रखा है. अगर तुम टीना की घर के सामने कुछ लोगों को इकठा करके शोर मचाओके, तो सब लोग बाहर आ जाएंगे, और मैं घर के अंदर जाकर उसे चुड़ा लोंगी. तुम अकेले कैसे करोगी? मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ. सो स्वीट, अज्वानी. मैं पैसों के लिए नहीं कर रहा है, प्यार के लिए कर रहा है. पर अकेल तु मेरे साथ रोगे तो हला कॉन करेंगा? मेरे मामा करेंगे ना, मामा, हेल्प करोगे ना? क्या बात करेंगे, हम ऐसे जान लेवा काम थोड़ी करते हैं? अरे, प्यार के लिए हम जान दे सकते हैं और ले भी सकते हैं. प्यार तेरा जान भी तेरी, उसमें मेरी जान के खत्रे में डाली. शर… कंटिनुए. अरे, अचारी दिखाथ को! अरे, अचारी टो! क्या चाहते हो तु लोग? तुमारे बेटे ने शबला नारी को प्यार के जूटे जाल में फसाया और फिर प्रेग्नेंट करके छोड़ दिया. इसे रिपीट करोगे क्या किसने कि इसमें इत्ता आते अचार अचार बेचने आए हो अचार जो सुनता है क्या अरे रुको रुको मैं अपने छोटे भाई को बुलाता हूँ अरे वहाँ चलो चलते माया तुम्हारी रिंग गिर गए यह रिंग देखने के बादी टीना तुम रख लोग क्या हुआ भीया कौन है यह लोग अचार बेचने आए हैं अनार नहीं अत्य अचार पुजो सुना नी रेता क्या करें हम लोग चार छोटू ने मंगवाया होगा अरे सुरेश उद्वी एंश्कर नो हम वास कुंगत लाई यह बादू लाईच पें कंग भादया अर्ण भुक्ते लाऄी न्यक्तु त्योफिते वहां दो नतना चुझ काया सथ deficit मधा इंज सकाड़ा है। रहे हो यह अपना रेसेशन चल रहा है और यह डोनेशन माग रहा है डोनेशन नहीं यह जानने आए कि इसे प्रग्णन किस ने किया तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हम सी जे साथे प्रम्मचारियों को ब्लैक्मेल कर रहे हो इसका अजया पूरा है लगता है इसका रेसीवर काम कि अगर नहीं है तुमसे बड़ी न कहां में कि तुछे मैटी ने भेजा है आपको सब पता है तो बताएं आपकी फोथी तीनागा हैसी तीना है तु सब्लोगों काटो अरुपना काम करो चलते हैं आप क्या धून रही हैं मेरे दातों का सेट लेगर भागते हुए तो सुना है लेकिन दातों का सेट लेगर कौन भागता है भला बुड़ी गोड़ी लाल लगाम अर्मान तो देखो उनका मजाक मत उड़ाईए तेरी रिष्टेदार नहीं है तो बात क्यों चुबी उसके भी एक वज़ाए था जली पीछे बैठी इसके पीछे अहां मैडी के अलावा मुझे कोई टच नहीं कर सकता आचा ठीक है आप पीछे बैठीए मैं बीच में बैठती हूँ आयाय थीक है ठीक से बैठीए हमारी पापानी कभी हमारी मम्मी को पहंते लगाया थी अंपर भी आप लगाया तो दो तो जीदा घर के बात नहीं है पर आफम्ट पढ़ना ख़र देधे बात कि आफके पाइक का प्ढ़्ट अई हमारी पूस्टों थिक्री निहाली अपर पढ़ है पुर यह गटना दस तारीक को दस बजे दास बाबू रोड़ परवी ना? सर आपको कैसे पता? मैं सारी कमजोर कडियां जोड़ पारा हूँ सर, कंटिन्याँ बले इस शादी थोड़ी देर से हुई पर इनकी किसमत में था तो हुझी था सच में, किसमत ही है देखो ना किसमत से हम भी रोज मिल रहे हैं कहीं है किसमत का कोई प्लान तो नहीं है तुम्हे क्या लगता है माया? मैं क्या कह सकती हूँ माया, तुमने कुछ बताया है नहीं क्या बताना है? अड्रेस या फोन नंबर किसमत अपना काम कर रही है ना? जब आपॉइंटमेंट फिक्स करेगी तब मीटिंग हो जाएगी सुनो तो उसका बैक तो काफी देख लिया अब फ्लैश बैक देखते है क्या कर रहा है, माया कर देख लिया अलो, वार्सप पर सेल्फी पर तुमने अपना लवर देख लिया आदे घंटे में अगर तुम यह नहीं पहुंची तो उस पर कफन का कवर चड़ जाएगा क्या या, कौन किसका लवर है, किसको फोन किया तुमने और कौन होगा, मैं माया से बात कर रहा थे मुझे बचाने के लिए माया क्यों आएगी लड़कियों के लिए अलवर इंचार्ज और सेल्फोन का रिचार्ज बहुत ज़रूरी है बात में तो लॉजिक है, पर तुम्हें कैसे पता कि मैं माया का अलवर हूँ तुम्हारे और माया की बीच में पकर रही खिचडी को हम सूप चुके थे इसलिए हमने तुम्हें किड्नेप करने का फैसला किया वो अप पहुंचती होगी क्या वो सच में है तो ख्या वो आई थी? अहां चल्दी गुल कहीं पड़ा हो लेकिन मक्यू से ढूनते हुए आही जाती है देख वो भी आ गई जा उठा के लाओ उसे अना उचे आपसे जगड़ा नहीं करना है आपको चोट लग जाएगी अना बोलाना आपको नहीं मारना है मुझे अना मैंने कहा था नो कि किसमत में हम दोनों के लिए कुछ खास सोच कर था यह मुझे हुख अना है प्रिद्वेरे दूर्गते पाई अच्छ पिरे प्रिद्व प्रिद्वेरे अच्छ दूर्गते अच्छ चाहिए अच्छ आंगा उन्ना आपको नहीं मारना है तुम तुम मुझे क्यों नहीं वार रहे हूँ? अन्ना, आपकी वज़ज़ से मैं अपने प्यार को हासिल कर पाया, अच्छा यही होगा कि फैसला बदलने से पहले आप मत बदलो, आजाओ, यह तुम्हारे पीछे क्यों बढ़े है, कोई फैमली प्रॉब्लम है क्या? शाहिए टीना के भागी आदमी हो, पॉलीसमें की कम्प्लेंड कर दो सच में, कल संफला होटेल आजाओ, किसमत क्या चाहती है, हम बहीं देखनेंगे यार का इकरार होने से पहले ही होटेल में बुला लिया, लड़की तो काफी तेज निकली नहीं, आप समझ रहे हैं, वैसा कुछ नहीं है तो कैसा कुछ है? हाँ, जल्दी आ जाओंगी, ओके, बाई माया, बताओ ना मुझे यहां क्यों बुला है तुमने बार-बार कहा था ना, किसमत हमें मिलवाना चाहती है, आज फैसला कर लेते हैं फैसला करना है, कैसे? इस होटेल में कुल मिलाकर 29 फ्लोर हैं हम दोनों एक ही वक में अलग-अलग लिफ्ट में एक साथ जाएंगे फिर तुम किसी फ्लोर का बटन दबाना और मैं भी बई करूँगी और अगर हम दोनों ने एक ही फ्लोर चुना, तो समझो कि किसमत भी यही चाहती थी, कि हम मिले, इसलिए ऐसा हुआ यही क्या तरीका है? तुम तो यही कहते हो, कि किसमत जो चाहती है, वही करवाती है तो चलो, अब लिफ्ट में सुनो, सुनो, गल्ती से अलग फ्लोर पर उतर गए, तो क्या होगा? किसमत? शायद यह हमारी जिंदगी के आखरी मीटिंग हो, इसलिए गेम शुरू करने से पहले, हम दोनों साथ में कॉफी पी सकते हैं ब्रेक लाया, अभी तो उसने प्यार का खेल खेलना शुरू ही किया था तो तुमने कॉफी पी चरजा करना क्यों चाहा? बताता हुना साथ बताता हुना साथ किस महराज से लिखवा के लाया है, जो हर बार किसमत तेरा ही साथ देती है? इस बार मेरी किसमत ने साथ नहीं दिया, मेरे दिमाग ने लिया मेरे दोस्तों ने CCTV कैमरा की मदद से पता लगा लिया कि माया ने लिफ्ट में कौन से फ्रोर का बटन दबाया था इसकी तैयारी के लिए थोड़ा सा ताईम मिल जाए, इसलिए हमने कॉफी पी ते रगट रूक, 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 रूक यहां कुछ तो मिसेंगा नहीं तो, जब तुम दोनों एक दूसरे के करीब आ है, तो बीच में कुछ तो हुआ होगा हाँ, यादा है हम दोनों के बीच में लेक डीवल को मैंने जोर से लाख मारी और खिड़की के बाद सिंगे पता के जला के शहर ने हमारे प्यार का जश्न मनाया उस दिन पता के नहीं जल रहे थे पुलिस टेशन जल रहा था सर कंटिनियू उसके बाद तो कि तिन सो अच्छों सब्सक्राइब कौन डाड़ी क्या बात है यह मुझे डाड़ी को कह रही है यह मेरे हास्बिन है एक्सिडेंट भी इनकी मौत हो गई इनकी शकल बिलकुल मेरे जैसे है इसलिए आपको डाड़ी कह रही है डाड़ी केक दिलाओ ना रक्षा चुप हो जाओ डाटी है बत चोटी सी बच्ची ही तो है लो बेटा तैंक्यू डाड़ी आपको बड़ी तकलीफ हुई ना इसमें तकलीफ क्या है यह क्या कर रहा है यार जानी तो इस ओके लगता है पैर में मूझ आ गई है आराम से मेरा हाथ पकड़ लीजे उसकी जरुवत नहीं है आल मेज पकड़ी हाथ मैं छोड़ देता हूँ आप से मिलके अच्छा दो लगा लेकिन दिल में डर भी है कैसा डर आक्चली उनको भुलाने के लिए ही हम इस शहर में आये थे अब आपको जो देख लिया रक्षा चैन से नहीं बैठेगी देखेए मेरा ओफिस यही नस्दीक में है जब चाहें आजाएए ड़ी आपने आएंगे ड़ी बाद में आजाएंगे बाई बाई बेटा ज़्टी आणा डाधी बच्ची बड़ी क्यूट है ना बहुत ही क्यूट है ना सिर्फ एक ही बेटी है हां जी मैंने तुम बढ़ कितना भरोसा किया यह चीत लाया आप तक और कितनी लड़गीयों को दोगा दे चुकी हो मैं उसे जानता तक नहीं हूं उसे जानती नहीं हो फिर भी लड़की ने हाथ पकड़ा उसे जानती नहीं हो फिर भी बच्ची ने जाड़ी कहा उसे जानती नहीं हो फिर भी उसकी घर जा रहे हो मुझे बोलने दोगी या नहीं पहले उससे बोलने तो फिर तुम बोलना किसे मेरे सच बताई है तुम सुधरों कि नहीं न और तुम तुम जैसे पई कसूर है हैंसम लडगा देखा नहीं कि जब तुमने मेरी गल्फरंड को क्यों मारत तुमने तुम्हारे लिए उसे मारा था किसी और लड़की के लिए पर बीवी पर हाथ उठाओगे मुझे अपनी शक खेले पंडीत बनने के लिए शास्त्रों का गयान चाहिए कोर्ट मेरेच कराने के लिए वकील की डिगरी चाहिए लेकिन ऐसी कौन सी डिगरी है जिससे तुम जोडिया तोडते हो पंडित रिष्टे जोडने का काम करता है और मैं तोड़ने का दो चार शबदों में में नह करेंग करेंग के लिए किसी और को डूंड लूंगा है लो सिर्फ प्यार करना ही काफी नहीं होता है अगर ऐसी परस्टनालेटी चाहिए तो मेरे पास अब हीरो के डालोग मारने से कोई हीरो नहीं बन जाता है तल निकल ड्रिंक कदम करने दो फिर चलेंगे मावा मावा इसने भी दोका दे दिया हाई तुम भी मेरी तरह पैक बनाते हो अरे कहां जा रहे हो यार तुम तो मेरे पास बैटो ना यार तुम भी लव की एक्जाम में फेल हो गए क्या मेरी तो कोई गल्ती भी नहीं थी किसी कुट्टे यहां कर मेरे किसमत का कनेक्शन काट दिया वो मेरे हाथ लग जाए ना तो छोड़ू का नहीं है कहां जा रहे हो बॉस थोड़ा बैटवान है यार मेरे पास तुम तो दोगा नहीं दोगे न पहले माया चली गई फिर मामा चले गई लेकिन तुम नहीं गई यह होता है असल है यहां यहां तुम इसकी दोस्त हो मैं तो यहां बिजनिस ट्रपे आया हूं यह मुझे बार में मिले माँ बस करो मैं तुम्हें तुम्हारे पापा से दूर यहां लेकर आई एक ऐसे आदमे से दूर जिसने हम दोडों को धोका दिया था लेकिन तुमने भी मुझे निराश किया मेरी बात तो सुन चुप रहो तुम मैंने दिन रात मेहनत करके अकेले तुम्हें पाला उसका त है तुम्हारे संसकार आज मैं फिर से हार गए बेटा तुम्हारा भाई जो उनके पास है वो अब तक डॉक्टर या कलेक्टर बन गया होगा मैं तुम्हारे पापा को भूला चुकी थी पर आज तुमने मुझे फिर से उनकी यार्द दिला दे मां आम सॉरी मां ऐसी गलती फिर कभी नहीं करूंगा मेरी एक इच्छा है पूरी करोगे जरूर करूंगा मुझे तुम्हारे चोटे भाई को देखना है उस वक्त मैं गुस्से में थी जब मैं तुम्हारे भाई और पापा से दूर यहां ले आई तुम्हें भी अपने पा होकर आजकल मदूराई में तुम्हारे पापा झहां भी रहते होंगे शान से रहते होंगे बहुत परोपकारी है वहाँ जाकर किसी से भी अर्विन पूछोगे तो तुम्हें बता देंगे ट्रीक माँ मैं कली वहां जाता हूं रहे मैं भी कल वहीं जा रहा हूं दुनों मिल कर उन्हें डूंड़ेंगे अजु छो पापा से सपिसें प्रनमा लोग इने चूना देव बाबा बोलते हैं और कहते हैं कि यह जो कहते हैं वो सच हो जाता है यह बहुत हो गया लो देखा बाबा के खिलाफ यह लोग कुछ भी सुद नहीं सकते मौसम विभाग वाले सेटलाइट लगा के भी खलत जानकारी देते हैं तो इस ढूंगी की बाते सही कैसे हो सकते हैं अगर वाकई में उनके पास इतनी सिद्धिया है तो उस डफर को नौकरी दिला के दिखाएं जो टेन स्टेंडर में दस बार और 11 सेंडर में 11 बार फेल हुआ है कौन है वो बतकिसमत वो मैं हूँ तो क्या यह सर सिद्ध पूरुष बुला रहे हैं सिद् मैं अब को इतना बड़ा बुरा के दिया अम्माफ करना स्वामी जी जल्दी से मुझे भी प्रसाद देना क्यों ना कर रहा है तो तेरी क्यों चल रही है क्या हुआ है हैरान हो कि बाबा के बारे में मेरे विचार बदल कैसे गए बाबा ने चमतकार चो किया मैंने उनसे का म मुझे नौकरी की जरूरत है तुरन तभी विजेकालिया का फोन आगया कहता है अकाउंटन की जरूरत है धन्य हो चुना देव वाबा मेरी तो सच्मत किस्मत खुल गई है मैं रगता है मुझे बुला रहे हैं तो जाओ ना सोईवी किस्मत का अलांग शायद बच जाएगा क्या तुम अपने पिता को ढूणने आये हो सवामी जी आपको कैसे पता उसने मुझे बताया किसने मेरे पिता ने चाओ उस तालाब के पानी में श्रथा पूरवक डुपकी मार कराओ तुभारे पिता मिल जाएंगे अब जाओ तुम भी जाओ इसे पानी में जाने की क्या मत करो इसको हमारे पास छोड़ों इसके रखवाली हम करेंगे तुम जाओ है है सुनिए चुना देव बाबा कहा गए नाम ऐसे नहीं है लोगों को चुना लगाता है जिसे नौकरी मिली थी दोनों मिले हुए है वो उसका बेटा है क्या यह बात पहले क्यों नहीं बताई वो कावत है ना समझदार को इशारा काफी है मैं कब से इशारा कर रहा था अरे यार पॉकेट में डेला नहीं बचा है वो मेरे सारे पैसे ले गया अब यहां पर क्या करेंगे घबराओ मत मैं अपने पापा का नाम तो सब कुछ अपने ठीक हो जाएगा मेरे पापा अर्विंद यहां के राजा है तुम अर्विंद के बेटे हो क्या हां आप उन्हें जानते हैं क्या तुम्हारा सामान जो लेके भाग गया वो ही तो अर्विंद है लेकिल माने कहा वो करोड़पती जमींदार है करोड़प तुम्हारे पैसों से बियर बार में आश कर रहा होगा है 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 पिछले दो दिनों से लग रहा था कि कुछ अच्छा होने वाला है लेकिन मुझे मेरा बेटा मिल जाएगा यह सोचा भी नहीं था अफसोस यह है कि तुम्हारी माँ अपने दूसरे बेटे से तो मिलना चाहती थी लेकिन अपने पती से नहीं मिलना चाहती मेरी माँ तो क्या कोई भी औरत धोखे बाव उस पती से नफरत ही करेगी ना है क्या दोखा दिया मैंने क्यों शादी से पहले आपका एक लड़की के साथ चक्कर था ये बात माँ से चुपा कर आपने उनसे शादी कर लिए है किसने किसे दोखा दिया ये बात सिर्फ मैं जानता हूं भिना किसी घलती के मैंने जिन्देगी में सब कुछ खो दिय तसम कहका कहता हूं मैंने तुम्हारी मा के साथ ब हRIA नहीं कि मैं उससे बहुत प्यार oppress करता मैं बच्पन में ही अनाथ हो गया था मेरे पिता जी के दोस्त नहीं मुझे अपने बेटे की तरफ आना आप इस बार एमेले के लेक्षे भी क्यों नहीं खड़े होने चाहते हैं अब कुछ नहीं रानते हैं आप ही हमारे एमेले होंगे मेरे सुरगिये बिजनस पार्टनर के बेटे को भी तो मौका दो अंकल, मुझे पॉलिटिक्स में कोई दिल्चस्पी नहीं है मैं अमेले वगरा बिलकुल नहीं बनना चाहता हूँ मालिक, आप और अर्विन भहिया अगर इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते तो वो टिकेट मुझे दे दीजे ना मैं भी तो आपके परिवार का हिस्सा हूँ पशुपती, परिवार के साथ रहने और परिवार का हिस्सा होने में फर्क है नौकर को अपनी आउकाद भूल कर मालिक बनने की कोशिश नहीं करनी चाहिए मैं तो आपका वफदार हो मालिक वफदार तो कुत्ता भी होता है, लगर उसकी जगे घर के बाहर होती है उसे घर के अंदर नहीं लाया जाता है इस घर की गर्दी पर सिर्फ इस घर का बेटा ही बैठेगा आखर ये हमारी इज़त का सवाल है मुझे गलत मत समझे मालिक अगर मैंने अर्विन का प्यार लक्षमी को यहां से भगाया नहीं होता और अर्विन से अगर जोट नहीं बोला होता कि वह मर चुके है तो आपके इज़त का क्या होता है यह क्या बोल रहा है तो लक्षमी जिन्दा है अरे जाने अंकर आप भी तुमद बढ़िये है सच सच बोल वरना मैं तो जान से बाड़ा लूगा अर्विन जी मैं आपको सच बताता हूँ आपके अंकर नहीं मुझे लक्षमी को इस शेहर से दूर ले जाने के लिए कहा था ताकि उसकी मौत के जूटी कबर सुनकर आप तुलसी से शादी कर लें पेरी लक्षमी कहा है पता मुझे नहीं पता अंकर और अंयों है कि उसने जो कह सच है आई सच है ले मैंने बस अपने खांदान की इज़त की अच्छी आपके खांदान की इज़त इस वक्त लक्षमी के पिट मेरा बच्चा बन रहा था इससे तो अच्छा हो तो आप मुझे अनात ही रहने देते यह सच जाने बगाएर टुल्सी के साथ घर मसाया और अव से दो बच्चे क Grade सब़स्व hedge आप आप दून्हार दून्हार माले को मार दिया आप लिए पर बेटे का उसा लेकर काम चोड़के चले गई चोटा बेड़ उसकुले नहीं था इसलिए जो आप पर ही छोड़के चले गई सजा काटके रिहा होने के बाद मैंने हर जगह तुम्हारी मा की तलाश की और वो कहीं नहीं मिली लक्ष्मी को भी ढूटा हमारे बेटे को जन्द देते ही वो इस दुनिया को छोड़ कर चली गई फिर मैं शक्ति को लेकर यहां आगे पर अब आप अकेले नहीं है मैं और माँ मैं चला अपनी नहीं पागल हो क्या चलो अरे कहा ना चलो मैं नहीं आओंगा चलो यह सब क्या हो रहा है आपस एंजॉय करो तो बनाना ग्लास उटा सब एक साथ चीर्स करेंगे किस पात की खुशी माला लक्ष्मी का बेटा मिल या ना चीर्स यह क्या कह रहे हो तुम कौन काह आओ आपके सामने हैं यह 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 लक्ष्मी का बेटा मुझे भी शत रहवा धा तब फीमाद कुछ्य बहुत कि भी मेरा ही भाई है लूम में गाना गाकर भाईयों को मिलते देखा था शराब पी के भाईयों को मिलते पहली बढ़ नेका है कि मुझे पाफ करते न पेटा यह सब जाने अन्जाने में हो गया का हुआ है यह क्या पिटा भी आप यह चैखो किसले रखा है किआ आपको मारने के लिए संजय की मां की बातों से मैं समझ गया था या फिल गजे पुल पापा अंकल की प्रॉपर्टी का एक बड़ा हिस्सा तो आपके पापा का था ना जेल जाने के बाद उस जायदात का क्या हुआ सब अंकल की बेटियों के नाम कर दिया अंकल की बेटिया है तीन बेटिया है अंकल को बेटी की चाहत थी इसलिए मननत मांगी थी कि बेटी होगी तो मेरा मुंडन कराएंगे फिर क्या था मननत पे मननत पूरी होती गई और बेटियों के हैट्रिक लग गई और मेरा मुंडन ह मोतरा इस बात की खुन्नस निकालने के लिए मैं उनको चढ़ाया करता था और खुट टांग खीचा करता था इसी वज़े से नफरत करने लगी फिर मैंने एक फिल्म दिखिए सिस्टर इंडिया उसमें भाई बैन के प्यार को दिखाया गया था फिल्म में उस प्रेम को देख भी मुझे ठेराया गया तो उन तीनों ने घर छोड़ने का फैसला ले लिया उन्हें ऐसा करने से रोकने के लिए मैंने पूरी जैदाद उनके नाम कर दी और इसे लेकर यहां आ गया लेकिन आप तुम तीनों जो मुझे मिल गए हो तो मुझे लगता है कि आवेश में लिय तुम्हारी तीनों आंटियों को तीन बेटियां है याने खुल मिलाकर नौब अंकल लोग को और को गाम नहीं था क्या टोटल तीन बेटियां है समझे ना उन तीनों लड़कियों से अगर तुम तीनों शादी कर लो तो आहां हां मेरा हमेशा का सपना पूरा हो जाए अरे अखिर इस सब्सक्राइब हर्जी क्या है वह तो बना बनाया रिष्टा मिल रहा है तो तुझे क्या टेलिए मैं एक लड़की से प्यार करता हूं किसी और से शादी कैसे करूं मेरी कान ही आलाग है दोनों में कोई फर्क नहीं है अर्विंद के बेटे उनी के नक्षे कदम चलेंगे ना हम तीनों लड़की उसे प्यार करेंगे और फिर शादी कर लेंगे तुम दोनों तो हैंसम लगते हो तुम दोनों की गोटी तो फिट हो जाएगी लेकिन मुझ तीसरे गोटी है क्या अरे यही सब सोचकर तो मैंने एक प्लैन मनाया है बात सुनों कल इस शहर के सबसे बड़े मंदिर में पहली आरती देकर तुम्हारी आंटियां उत्सो शुरू करेंगी हर साल यह तीनों अपनी बेटियों के साथ उस मंदिर में जाती है तुम लोग वहां जाओ उन लड़कियों का किड्नैप करना और फिर उनसे शादी कर लेना सही कह दिया बुरे इ यह जब तुम चाहें लगए तो मेकप अच्छे से कर और ना पढ़े जाएंगे एए मेरी शादी होने को कोई चांस ही नहीं था बड़ी मुश्किल से पापा ने अंधिरे में उमीद का नाइट लैम जलाया प्लीज अब ऐसी बात करके उस नाइट लैम को भुशाओ मत जबता है ना उसी तरह दो लड़कें को ठाने पर एक लड़की फी में तीन रहेंगी तो ऑप्शन जब लेंगी बेटा मैं आउपर खड़ा हूं दिख रहा हूं ना वह देखो पापा अधिक रहा है वह तिनू वहीं खड़ी है कहां खड़ी है वह सबसे बड़ी वाली है और वहां विए वैर भी सपने वहार फीछ बाली है तो कहां है कहां तो भुटको भुटको बहुत को यह लो पापा अधा चलिया वह कॉन है अब स्काम पास्टिक रह चलो करें में कुर्या उच्छ तुर्फार्प्स होगा है ताना मैंने कुरी जीशी खाली गरदी ये अगले तीन चार्फ गंदे तक उठीन नहीं चलो पिरस तर्से चलो आइब रास्ता साथ कर्याद कि एक जुद्धर कईसे चल्दी चल्द पड़िका अच्छा मैसेज गारना अब क्या करें हम तो चारों तरफ से खिर गया है इने छोड़कर भाग चाथते है तुमेने लेकर जाओ आए संभाल लेता हूँ सचे तो संभाल ले नहीं दे चलो चलो लिखलो बच्छारों लेकर जाओते है ये वे अर्छ भॉन देखल भी रहा cathंum कि अदो कि ते हैं मिनेरल वाड़ रख्या यह बगवान के लिए था तो इनसान वागवान करो जब चल जा इस तरह अब और उपर फेंगो तूपर चड़ क्यों मैं की चोड़ा उपर चड़ पर चड़ा दो पता नहीं तूपर चड़ा रहा रहा है अच्छे ब्रबर क्या हुआ यह मेरी वाली ना निकले तूपर पता जी स्टेंट थे क्या यह ने बताने को टाइम का है चले बताने को तूपर पक्यों मैं वह हो तूपर अक्यों मैं तूपर थे विझस जब यह सांवर सस इalso जब से थे आशे बादो हमिर! बाजाए शक्ती है बहुदी थीज़ थीज़ है हम आए भड़ी या कर दो किया तुम लोगों ने मुहुरत बीचते से पहले मंगल सूत्र डाल दो जल्दी करो जल्दी करो अरे उरे बाहर तो निखालो यह तो क्या दूंगा अंडर्वेर का आड़ करने वाला मॉडल लूँ जल्दी करो इतना संदाटा क्यों है पापा हमारी भीविया खुबसूरत है अरे क्यों नहीं होंगी इनकी माएं जो इतनी खुबसूरत है चलो छो देखने तो मुझे uh किया हुआ पाप अरे बाप रे आण लिइन लोगो कि मुझे तो चुलेगी इंप ने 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 तो कहा था ना घ्रीनज गुलू वाली आरे वो तो तुम्मारी आ अंकिया है। लोगों ने हो शारा उनको इसके पहले कि वो देख ले बागो यहां से कारू पर रहे हैं हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है अब उन्म लड़कियों को उनके गाहों से किटनाख परना होगा उमेद है कोई मुसीबत इस आसी के पुरबर के तरह हमारा प्लाइन होगे तुम कितनों को सब्हाल सकते हैं बट्ले वाले थी या फिर सांटाइब के दूप तुम्, मैं आफूद को समालू वाई बड़ी बाद होगी वाई चुर्ण कर्यांस कारी वाई आपको छोड़ देंगे बताइए, क्या कर सकता हूँ आपके लिए? वो जो रोट का कॉंट्रेक्ट हरा ना, उसी बारे में मुझे आपसे बात करनी थी अगले हफते मैं इलेक्शन का फॉम भर रहा हूँ इलेक्शन जीतने के बाद, कॉंट्रेक्ट आपको ही मेरें इलेक्शन से क्या फरक पड़ता है, एमेले तो आप ही बनेंगे पिछले 20 सालों से आप ही तो एमेले बनेंगे पापा, पापा, पापा ये, ये किसने किया? आज तो तेरा बेटा जिन्दा लटक रहा है, आइंदा एसी हरकत की तो इसकी लाश लटकेगी आज तेरी हिम्मत इतनी बढ़ गई कि तुने हमें किड्नैप करने की कोशिश की मैंने तुमको किड्नैप करवाया बहुत खराब एक्टर हो तुम, मैंने अपनी आखों से तुम्हारे आदमियों को अंडर वेर में भागते हुए देखा ये, तेरी बात कर रही है जानती है, एमेले के बेटे को हाथ लगाया है तुने एमेले होगा तु अपने घर में, इस गाम के लिए तो तु आज भी हमारा पुराना नौकर ही है शायत इसी वज़ा से तु अब तक यहां जिन्दा खड़ी है मुझसे बंगा मत लेना, अगर मैं अपनी अवकात पे आ गया ना, तो तरी साथ पुछते मेरी नौकर बनेगी एमेले होने का घमंड है न तुझे, तु एमेले ही ना रहा तो मेरे खिलाफ लड़ेगा कौन मैं लड़ूँगी, मैं चुनाव लड़ूँगी भी और तुझे हराऊँगी भी, पूरा शहर देखेगा यह घर है या मैरेज हॉल, शादी के लिए इसी घर को बुकर लगे मैं भी कह रहा हूं यह गलत है यह तो मचानक, महापुर्शो जैसी बात है क्यों करने लगे हो पहले दिन से ऐसा ही कह रहा हूं, अब चलो वह आ गया है, सोचाओ मेरी वाली कैसे लगी? अच्छे लग रहे है ना? यह बला तेरी वाली कैसे हुई? अरे, सेक्स टैंडड में रुकु नामगी एक लड़की से प्यार करता था, इसकी शाकल उसी से मिलती है, मैंने भुक कर लगे यह वाली मेरी है, अच्छा इनमेंसे एक उंगली पकड़ो तेखा, तुमने एक उंगली पकड़ी, वो मेरी है माफ करना भाई, तुम्हारा दिल नहीं तोड़ सकता, तुम्हें पहले वाली पसंदी न, तुम उसे रखलो मैंसे काम चला लूँगा इतनी जल्दी फैसला कैसे बदल लिया, क्या है न, रुकु से पहले, फोर्ट स्टैंडड में मुझे कुक्कु नाम की लड़की से प्यार था, वो मेरा सच्चा प्यार था, इसकी शगल उसकी जैसी है, इसलिए मेरी हो गए, एक घुमा की दूगा, कोई एक उंगली पकड़, जाने दो, भाई भाई में उंगली नहीं कर दे, ये तुम्हारी हुई माया, माया, आरी हो मा, ये यह कैसा आगे, हम क्या करें, हम डरे तो कुता शेर बन जाएगा, हम शेर बन गए तो कुता कुता बन जाएगा, डॉग लोचिक, असके डराए कैसे, उसकी आखों में आन डाल की खूर, ये कैसे खूर रहा है, गुस्ते से खूर, उसके साथ रोमैंस फुली ना करना है, इतना ठीक है, आखें और पढ़ी कर और ज्यद्दा और खोल, और खोलूंगा ता आखें बाहर गर जाएगी, आगे क्या करूं, उसक और तभी भागते हैं जब इंसान भागते हैं मैंनी भागगा तो भी नहीं भागेगा यह अनिमल लॉजिक है अरे यह तो मुझ पर ही चड़िया इस के रादे ठीक नहीं लगए अबे उच्चा कैसे अड़ो यह दिखता नहीं किया लॉजिक का इस्तेमाल करा है यह यह वक्त केया उच्छाओंवांग हरू面े वस भागेट में आखेशन सब्सक्तुरा यके अधिरे अधिया को सब्सक्राइबे ऐसेखी अधि-वमार है यह घृतbenर है, लुभागत अवे, पकड़े आए तो चुपना है जटूंगोगर है यह उतिया जली का है कर दो चलो इस तरफ और भागा नहीं सकते हैं अंधियरे में कुछ दिखाई ने दिया यहीं कई होंगे फुड़ों ने क्या अचीब जगा कुट्य से बचे तो भूत पीछे पड़ गया जो कमी थी वहाथ में खंजर लिया गांवालों में पूरी कर दिया है मेरी पैंड भी लेगा हाथ पर कट जाए तो भी चलेगा बस सर नहीं कटना चाहिए तुमने विल्कुल सही का था हम जो करने खलत कर रहे हैं अब चाहिए जो हो जाए हम इन लड़कियों से ही शादी करेंगे मैंने तय कर लिया है तो यह शादी के खिला इसे ही अचानक से क्या हो गया वही हुआ जो जवानी में होता है यह जल्दी उठो उठो जल्दी क्या हुआ खुदी आकर देख लो पिछे से निकल चलते हैं वहां भी लोग खड़े हुए हैं हमें ने बता देंगे कि हम चोर नहीं है बलकि अर्वीन के बिटे हैं आंटी इसको पता चला तो निकलने का चांक भी चला जाएगा फिर पापा के सपने को तुम लोग भूल जा इन से बात करते हैं लेकिन एक मि पिलिस पूलिस थे सब्सक्राइब कर अपने पापा और कॉन एक बार यहांप अकले पुलिस वाले बन कर आए पर उनका वो जूट हमारे काम आएगा पुलिस टेशन का ताला तुड़ावा देख मैं समझ गया था कि पुलिस का रातो रात यहां तावादला हो गया है आपको पिछली बार एस्पी साथ देखा था इसलिए देखते ही पहचान गया इसलिए पूरे काउं को इकठा करके मैं ही यहां बहुत समझ दाए आपके रहते टीवी चानल की जरूरती नहीं बड़ेगी अंदर देख वर्दी है के नहीं वैसे आप लोगे हथियार लेकर यहां क्यों आए अपी वक्से बंद पड़ा था ना इसलिए जाड़ू आणों सब साथ लाए चले देखते क्या हो चलो का इस वाले बंजाते हैं क्या पकड़े गए तो थर्ड डिग्री लगेगी सबसे पहले यह यह एक शराब की भट्टी है इसलिए हर आपको हपते पहुचाने का जिमा मेरा आपको वसितना कर रहा है कि मेरी भट्टी पर आकर आपने दरसे नहीं लें लेकिन यह सुनी तो तु जरूरोज पाश्य। और लोचे करुड़। और आंधे लोइघ से ये ये, ये ये को लुड़ाी प्रफ़ जाज़ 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 जाज फंक्रॲए म्हटेlles लुछ टुछईे तो घिमरे अब्छायोच कि दुछ़ नहीं आपck consists Tamam कि म는 छींट कि अजिदे छेंग कि में ऩशेंग resent फ्लोगा समय होगा कि तुद tous मुड़ार थे हो। फ्लोगा yourself बर्ण बन्यमान, इंस्पेकर न्यायए है डूटी और बोस उपेकर दुटिए बन्हु पॉंस्टेवल स्की करता है करता है करता है ह यृ्व करता है हुआ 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 है बहुत बहुत शुक्रिया इंस्पेक्टर ये दो मेरा फ़रस्तामाड़। ये उस पशुपती की चाल लगती है पहले हमें किड्नैप करवाया और अब हमें हमारे गाव में मारने की कोशिच कर रहा है। मैं कहती हूँ उसे अभी के अभी अरेस्ट कीजिए। ऐसा मत कीजिए, माफ कर दीजिए। आप उसे अरेस्ट कीजिए। रहने को, उसे अरेस्ट मत करना। उसकी सजा इसी में है कि वो एलेक्शन में मुझसे हारेगे। सही है मैडम, बिलकुल पॉजिटिव अप्रोच। कभी वक्त मिले तो हमारे घर लंच पर आए। इस शुब काम में देरी की उकली आ जाएंगे। वागे बाद है, हमारे स्वागत में इतनी आओ है। यह अपने पिता के शराद की पूजा करा रहे है। कौन है तुम लोग। वर्दी ने धिकी बंगी, पुलिस। यही पर रुको, पूजा खता मुझा है, फिर भोग मिलेगा। यह क्या, खड़े-खड़ी जब का कचरा कर गई। हे, तुम यह क्या करे हो? पुलीस हूँ, कहीं भी पहुँच सकता हूँ. यह क्या नया ड्रामा है? बॉइफ्रेंड तो नहीं बन पाया, अटलीस्ट बॉडी-गार्ट तो बननने दो. ममा! तो मेरे आगे चलो. अब कहाँ चले गए जी? सुना है, कल रहा था आपके घर में चोर घुसा आए थे. मैं चेक कर रहा था, सब कुछ ठीक है. ममा, यह कौन है? यह इस एरिया के नए पुलिस इंस्विक्ट्र. इन्होंने ही हमें बचाया. आज कल चोरों पर भरोसा कर सकते हैं और पुलिस पर बिल्कुल भी नहीं. इसे जाने को काओ. आजाते हैं मूठा. इसकी बातों का बुरा मत मानना. बड़े नाजों से पाला है न इसे. कुछ भी बोल देती है. इस ओके. देखता रही क्या? दूर से तो ट्मिकल्ट्में का लेटिल स्टार दिखती है. लेकिन पास से सासुरी चौदरी का चान लगती है. क्या? पास से देखना. मतलब चोर के लिए सुराग ढूनना. तुम कहा टाइम पास कर रहे हो? तो इने लिए जाकर घर दिखाओ. पहले उस तरफ चलें क्या? वहां भी जाएंगे पहले इस तरफ चलिए. आप संयुकता मैडम को जैसे देख रहे थे, मुझे ये सब ठीक नहीं लगा. नौकर को अपनी हैसियत भूलनी नहीं चाहिए. सर, वह नौकर नहीं है. इस घर के दामाद है, वह संयुकता जी के पती. ओ, सॉरी सर. बत्तमीज, नौकर. पहले क्यों नहीं बताया, यह मालिक है. सर, ऐसे जाहिलों को काम पर मत रखिये. सर, मैं सवीता मैडम का पती हूँ, इस घर का दामाद. आपको भी एक सॉरी सर, आप दोनों की शेकल देखिये. बिल्कुल जमादार या ड्राइवर लगते हैं, तो कैसे बता चलेगा दामाद. चाहद यही हमारी किसमत है. इससे पहले दो आदमियों का इस घर पर आग चलता था. ससुर जी और उनके गोद लियोए बेटे का. ससुर जी की खादसे में मौत हो गई. और गोद लिया बेटा? वो जिन्दा है, लेकिन घर छोड़े वे कई साल हो गए. बहुत अच्छा इंसान है. उसी ने हम तीनों की शादी अपनी तीनों बहनों से करवाई. उसी की वज़े से अपनी पत्रियों की बत्तमीजियां हम लोग चुप-चाप सह रहे हैं. वो होता तो हमारी हालत ऐसी नहीं होती. कंप्लेन लिखवाई है, उनके गुमशुदा होने की हम ढून लेंगे. दोड़कर क्या करोगे, जानते हुआ यह लोग क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं? अपने स्वर्गिये पिता का श्राद. और साथ ही अपने भाई अर्विंद का भी श्राद कर रहे हैं. गेर होकर भी आपको इतना बुरा लगा हमारे बार में सोचिए वो तो हमारा सगा था आए ये इस घर के तीसरे दमाद है भरी दोपहर ये सो क्यों रहें सोने रहें कुमा में है पिछले दो सालों से कुमा में है इस तरह आई ये लोग घर भा में क्यों भूं रहें तुमारी माने का आई नहीं घर देखाओ तो मेरा देने के बाहने में यहीं रुख जाता हूं रात को जैसे ही चोड़ाएगा मैं उससे दबोश लूँगा और मेरी वाली मुझसे इंप्रेस हो जाएगी चोर कहां से लाओगे तुम बन दस विनिट में तो एक्षिन शुरू हो जाएगा तब तक मैं जरा रुमैंस का एंजिन स्टार्ट करके आता हूं यह कैसा भाई है आया है मुझ काला करके यह बाभी को जो चलो चलो काम पर लगो ए यह एला निया एक जोर का देता हूं यह कानी में डूस क्यों अरे मुझे तो निया चौल रहे विक्रमत करो वो मुझे समाल रहा है तेरे मत अपन मैं उसे समाल रहा हूं ए तो अरे कोई पकड़ो से भाग रहे है तो तुम गलत टाइम पर नीन से जागी हो अभी तक तो वो पिट रहा था एक पुलिस वाली हो कर रो रहे हो शरम नहीं आती रोने र जाओ जाके प्लिस टेशन में बैट करो अरे चल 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 एक सिक्ड़ अलो तुम सेटिंग करवाने आये थे या मेरी कबरे खुदवाने आये थे प्लान क्यों चैंज क्या मुझे तना बारा क्यूं क्या बोल रहा है हम तो अभी तक निकले भी नहीं तुम्हें क्या यह थे बूतों के डिलिवरी बॉइ दस मिनट पहले ही आ गया तु चल आगे है तो मार दे मुझे आरे का दा रहा है अरे तुम्हें क्या रहा है यह तो कोमा ओले दामजी है काली पैंड काली शट कोमा के नाटक वाले मार मार के मेर पर फुल स्टॉप लगा दिया यह आवा यह जानकर बहुत अच्छा लगा कि तुम लोग अर्विंद के पेटिया वैसे आपको भूत बने की क्या सुरोत पड़ी एक दिन बैंक गया तो पता चला कि सी फ्रॉड ने हमारा बैलेंस ही सफाचट कर दिया अपनी बीबी की थर्ड डिग्री इंटेर्ग्वेशन से बच अब लोगों की बनती क्यों नहीं क्योंकि ये शादी उनकी पसंद के खिलाफ हुई इसलिए वो आज तक हमसे नाराज है हमारे पास उनसे दूर रहने के अलावा और कोई चारा ही नहीं है अब तुम लोगों से क्या चुपाना अपनी बीवियों के साथ एक ही कमरे में सोय ह कई साल हो गए अलग रहेंगे तो दूरियां बढ़ती जाएंगी पती या पिता होना पोस्ट नहीं है रिष्टे हैं उन्हें निपाना पड़ता है हमारा केस इकदम होप्लेस है मैंने सोचा था मेरी तीनों आंटी इस पापा के घर छोड़ने के बाद खुशी से रह रही ह दाता था लेकिन आपकी हालत तो उनसे भी बुरी है कि इंटेवल हो गया तो क्या हुआ मोड तो आप आएगा तो यह लो हम यह लो इसमें छे नए टायर के बिल है शे टायर स्टेपनी मिला के भी तो पाच ही होते हैं अरे सिर्फ टायर के बिल में गडबर नहीं है यह बता हमारे घर में कितने नौकर है हम दोनों को जोड के 26 नौकर है और पगार लेने वाले कितने हैं चौबीस है लेकिन अकाउंट में 45 करती हैं तुम लोगों की तरह बीवी के टुकड़ों पर नहीं पल रहा है आज से अकाउंट मेरे पती संभालेंगे संभालोगे ना करेंगे आपको निराश नहीं करेंगे अरे सब लोग ऊपर आओ जल्दी आओ जल्दी आओ देखो देखो इनके हाथ ही रहे हैं जामतकार कैसे यह कमाल है सुन्डी सुड़ो को सुन्डी सुड़ो को यह चाइनीज अक्यूपंचर का इक पार इसमें शरीर के मर्म स्थानों पर मालिश करने से इंसान में जाना जाती है शक्ति तो इसमें स्पेशलिस्ट है पर जब इ बहुत बहुत शुक्रिया जब से कोमा में गये है बागीची को समालने वाला फूई नहीं है सत्ना नाश हो गया है अब इन्हें कल से काम पे लगाती हूं आज तक कोई डॉक्टर इनका इलाज नहीं कर पाया आपने पलभर में ही कैसे कर दिया जो डॉक्टर नहीं कर पाता है कली कभी कमपाउंडर कर देता है जुन्डी सुडों को प्लान कामियाब होगे हाँ कि या बात है कोई अजंच काम था वैसे तो आपको धमकी बारे फोन आते ही होंगे पर हमें इंफोमेशन मिली है कि आप लोगों की जान को खत्रा है तो अब हम क्या करें किसी ऐसे कमरे में जाये जहां आप सोती ना हो ऐसा कमरा तो बस हमारे पतियों का ही है तो प्रॉब्लम स ममा बहुत जोर को बातल करेज रहे हैं मुझे डर लग रहे है क्या मैं आज रात को आपके साथ सब जोंगा इस ओमर मेभी किपी स्ट्रॉण है ममा बातल को से गरज रहे है मुझे बहुत डर लग रहे है रोटन दबा दे सोना इनी देर घर वड़ ले कर देख आओ अ ममी नहीं पपा नुम्हारे होने वले बच्चों का मैं पूछ रहे थी मम्मी का है वो अपनी सेफटी के लिए पपा के कमरे में तुम्हारे पापा के साथ पागल है तुम्हारे अपने पस्टल पापा के पास कभी एकी पलन पर नहीं बैठा हूँ तुम्हारे हाथ नहीं कापने इतना चाहते हो मुझे इस सवाल का जवब शक्ति खपूर बनके नहीं संसकारी अलोपनात बनके देना पड़ेगा ममा तब भी तो ठीक है ना बॉडी होट लग रही है होट मैं नहीं मेरा मूर्ट रही ह वाध किया हुआ है यह लोग हमारी सेफटी के लिए हमारे कमरे में सो रहे थे प्रब्लम क्या है अपके कमरे में सोने चली गई ती और उसके बाद यह मुझ से आकर लिपट गई और और लिपट पर जोर से चिला कर यहां है अब बस इतनी सी बार यहां अँटी मुझे पहल तुम तो रुख जाओं अंकल कल रात बहुत वक्त बाद जैन की नीन सोय हां अरे काहे की नीन अकेले थे तो बिस्तर नसीब हुआ पर कल तो हम लोग जमीन पर सोये टेंशन मद लीजिए सब ठीक हो जाएगा हम आपके इतनी मदद कर रहे हैं थोड़ी आप भी मदद कीजिए जब तुम नॉमिनेशन फाइल करोगी तभी चड़ावा चड़ा हैंगे तुम चिंता मत करो तो फिर हम निकलते हैं संजय चलो हमारे साथ कहां जा रहा है वो government office है हमारी जान को खत्रा है जान को खत्रा है मतलब हम election में आपकी मदद नहीं कर सकते हमारी नौकरी खत्रे में पढ़ जाएगी हां नौकरी तुम्हारे साथ मैं चलता हूं बाकी लोग इनके साथ चले जाएंगे ठीक है आप जाईए ठीक हम चलिए जली माया मेरी फोटो क्लिक करोगी सेलफी ले लो ना अरे बस एक ही फोटो क्या मुझीपत है रेडी हाँ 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 अब यह कौन यह हैदराबाद की सब इंस्पेक्टर है एक सीक्रेट बोलू तो किसी को बताओगी नहीं ना कैसा सीक्रेट दरसल मैं और संजे एक ही पुलिस बैच के हैं सब इंस्पेक्टर बनने के बाद उसे उटी में तोने मिलके उसके प्यार का ब्रेक अप करवा दिया इसी लड़की ने तो उसके बीवी होने का नाटे किया था क्या तुम सच कह रहे हो बिल्कुल इसके सर की कसम खाता हूं मेरी क्यों खार भे चल बताता हूं मेरी जूटी का संप्ली अरे भाई का घर बसाना था अगर उस चक्कर में मेरा टिकेट कड़ गया तो अलो बोलो यहां पर सर आपको गिलास में पीने में तकलीफ होगे इसलिए शराब नारियल में भरके आपके कार में रखवा दी है आप जल्दी जाईए और गट-गट- इसलिए नारियल बॉटम जब हो गए तुने पिये क्या है अगर गए शंचे अगर बढ़िया था और मिलेगा क्या है उस नारियल में पानी नहीं है भट्की बाले ने तारु मिक्स किया तो अपना कुटा था जाना है जर सर जर कार की चावी मिल नहीं रही है यही होगी देखो अलो देर हो रही है तुमारी गाड़ी की चावी नहीं मिल रही तो हमारी गाड़ी में चलो ड्राइवर को बोल दो चावी ढूंड कर गाड़ी घर ले आए आप हमारे साथ चलिए देखे वह खुला इन्वाइट कर रही है ऐसा बंपर मौका फिरने मिलेगा चल्दी आपके खेती करने के बारे में सोच रही है तीरे पूल पूल जाएगे अब मैं किसी को भी नहीं विठाऊंगी अब मैं बैट होंगी उसका आपके अरे सुना मुझे यहां पर बहुत चक्कर आ रहा है मुझे विंडो सीट चाहिए प्लीज यहां पर बैठ जा उल्टी करूं क्या सुरी मैं गेर चेंज कर रहा है कोई बात है नहीं चलेगा चलेगा मुझे तो तोड़ेगा मैंने कहा था ना मेरी बात नहीं सुनी अब यहां नीचे बैठो चलो क्या मुझे प्लिश कुछ क्प्रिवल कोタप खेंटסबस्नी सी मुझे तोड़ेगा भूबबबबबबबबबबबबबबबबबब कर दे expired बांशफिय dándर ईहा है झाल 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 और रूट आपको अखेली बैठी है जाकी बहुंते हमारा रोट लेयर होगा तब जाकी हमारा के जोकर नहीं जाओ मामा मुझे आपसे कुछ बात करनी थी तुम कुछ कहो उससे पहले मुझे तुम्हें कुछ बताना है मुझे गलत मत समझना क्या पात है मां आज जब मैं नॉमिनेशन फाइल करनी तुम कुछ नमस्ते लाइए क्यों बाई ये नॉमिनेशन है या रिजल्ट आभी गया इसे नॉमिनेशन नहीं रिजल्ट ही समझो पस जच्छन थुड़ा जल्दी मना रहे है तुम्हें क्या लगता है ये इलेक्शन जीत जाएगी अगर तुम्हारे बाप जैसा नीच धूरत इंसान इलेक्शन जीत सक रे रे ये क्या कह रही हो आप तो मेरी माल कीन हो आप क्यों नॉकर बनने लगी ये आपको शुभा नहीं देगा उसके बदले में तुम्हारी बैटी मेरे घर के बहु बनेगी चुप क्यों हो गई कई हारने के डर से घबरा तो नहीं गई देखो इलेक्शन लड़ना तुम्हारा कान नहीं है घर जाकर रसोई संभालो इलेक्शन लड़ेगी उसने सबके सामने मुझे चैलेंज किया मुझे हराने का दावा किया अगर नौकर होकर वो मेरे पिता की सीट ले सकता है तो मैं बेटी होकर नहीं ले सकती क्या यही सोचकर मैंने अगर तुम हारे तो तुम मेरे नौकर बनोगे और अगर मैं हारी तो मेरी बेटी तुम्हारे घर की बहु बनेगी कोई अपनी बेटी को इस तरह दाव में लगाता है ठीक है दीदी ने गुस्से में कह दिया तुम लोग तो कुछ कह सकते थे बस तमाशा देखते रहे इसने पता जी की बेज़ती की उसकी जगए कोई भी होता तो यही करता दीदी अगर तुम हार जाओगी तो क्या माया पूस नौकर के घर ब्याद होगी छोटी सी प्रॉब्लम के लिए टेंशन क्यों ले रहे है मैडम का जीतना तो तै है तुम उस प पूरा, सोनपूरा, शामगड, भवानीगड और रामनगर पांच ऐसे इलाके हैं जो इस इलेक्शन का रुख बदल कर रख देंगे एक शित्र में 22,000 वोटर्स हैं यहां की पंचायत जिसे भी सपोर्ट करती है उसे जीतना ही है उनका फैसला कोई नहीं टाल सकता किसे सपो स्कूल बनवाने का वादा किया था, यह मैं जानता हूँ, अगर आप लोग मुझे वोट दोगे, तो मैं स्कूल बनवा के रहूँगा इस गाउं के सभी लोगों का वोट जाएगा इस साल खड़े होने वाली संयुकता देवी को कि देखें के लिए बड़े बड़े वादे कर रहा था, फिर पंचायक में फैसला मेरे हिप में कैसे किया, वही तो, आखीर तुमने उनकी काम में क्या बोला, वहां आप जनता के सामने वादे पर वादे किये जा रहे थे, तो मैंने सीधा पंचो को पकड़ लिया, उन्हें का पचास लाग रुपए कैश दे देंगे, वोट अपने हुए, दस हजार भकतों की वोटो का सवाल है, अगर स्वामी जी तुम्हें आशिरवात दे दे, तो वो वो भी तुम्हारे हो गई यह नो मालिके, अब दतास, स्वामी जी आशिवात के रूप में रिंगी है, तो अबर नेरा हमारा वोट सेयुखता देवी को नेरा भी वोट सेयुखता देवी है, स्वामी जी ऐसा कैसे कर सकता है? उस आदमी ने स्वामी जी को रिंके साथ 10,000 उपर दे और कहा कि सुभुता देवी को रिंक आशवाद है अजिति के लिए दिन राथ काम करूँगी भीड की तरफ देख कर पुछिये रमेज बाबू इस बर खेती अच्छी हुई है नहीं ऐसा क्यू? बूछ यह ना रमेज बाबू इस बर खेती अच्छी हुई ना Adam जी, मैं हूर रमेश बाबू, आप महान हैं, आपको तो यह भी पना के मेरी खेती है, आप ही हमारी है मेले बनेगी, हम सब का वोट आप ही को जाएगा हमेरा वोट सेजुटा देवी को ये कैसा है लाजिक? हर गाव में कोई ने कोई रमेश बाबू होता ही है, और गाव है तो उसके पास खेती भी होगी, कॉमन मैं लोगी है सेजुटा देवी के सितारे गगन चूमते हुए तुम लोगों से एक जरूरी बात करनी थी, हमें भी आपको जरूरी बात बतानी है वो क्या है? पहले आप बताईए ना हमें अपने बेटियों की शादी की बात करनी थी आप शादी की बात कर रहे हैं, हम लोगों ने तो दामाद भी चुन लिए लामाद वो कौन है जो इतने दिनों से हमारी हिफाज़त कर रहे हैं संच्या और उसके साथ ही सूपर ग्रेट चॉइस हम भी उने की सिफारिश लेकर आये थे अब उनके घरवालों को यहां बुलाओ ताकि रिष्टा पक्का करें बुलाने की जरूरत क्या है हम हाजर है ऐसे क्या देख रही हो मैं लौट आया हूं मैं कभी तुम लोगों के दिल में अपने लिए जगे नहीं बना पाया लेकिन मेरे बेटे तो जादूगर निकले इन्होंने तो आता ही तुम सब का दिल जीत लिया बहुत खुश हुआ है क् अजय क्रिष्णा सक्ति मेरे बेटे निकलो इन्हीं कि अब यहां क्यों है पापा कुछ दिन और रुकना चाहिए था मुझे अपने पापा की मरने का इतना अफसोस नहीं हुआ जितना कि उनके इस हत्यारे का फासी से बच जाने पर हुआ पिछले 20 सालों से तुम्हारे नाम का पिंड़ दान करके तुम्हारा श्रान मना रही है हम अब तुम्हारे पिए पर अगट जरासा भी अफसोस होता तो अब तक आप पहत के कर लेते अब अब आप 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 कि कि गबरानी की कोई बात नहीं अटैक माइल था लेकिन दो दिन उब्जर्वेशन में रखना बड़ेगा था था प्लीज फॉल्व अप कीजिए हमारी बेटियों को फैसो के लिए प्याद में फैसाया एक होनी की अउलादों से और उम्मीद भी क्या होगी बस बहुत हुआ अपनी हद बाद मत कीजिए आपकी बेटियों को पसाना ही होता तो उनसे भाग कर शादी कर लेते और आप कुछ नहीं कर बात है आज तक अगर हम चुप रहे हैं तो पापा की बचे से चैलेंज नहीं दे रहा हूं बता रहा हूं आप बहुत जल्द अब पंगाल है उसके लिए गुफान है कि आप अ कि क्या बात है आंटी ने शादी का इरता बदल दिया इसलिए दुखी हो शादी के लिए नहीए बल्कि मैं आंटी के लिए परशान हूं राजनीती उनके लिए नहीं है उन्होंने इसका किनौना चेहरा नहीं देखा जो आप मुझे थुआ कैसे भी तो आप ने एक तो हम नीची जाती लोकते वोट मांगती है और हम से अच्छुतों से वह वार करती तो ने जो किया वो सब को बता वादा आप बताओ मैं मीचे जाती का हो इसले मुझे थपड मारा ना को यह और जाओ को बताओ इनने कि अगली चाल और खतरनाक होगी लोगों में आंती के लिए नफरत पढ़ती जाएगी और पशुपती जीते करीब पहुंचता जाएगा तो जीते हारे वाल जाएगा जीते हैं पांच बच्चों की मौत अब काफी बच्चे हताहत हुए राज जदेक सर्कंधिया फोलूपती आगेगा जाएगा सायुकता दीवी की लोग प्रियता के लिए काफी बड़ा तंदार हैं तो जाएगा बच्चों की मावा कुछान की हा सब्सक्राइब तरीक आजमाने के बाद बेटा मिलकर सीथा पार करना शुरू कर देंगे इतनी धूमधाम से मेरा स्वागत करने के लिए आप सब का बहुत शुक्त है यह धूमधाम तेरे लिए नहीं है यह सारी तैयारिया तो मेरे होने वाली बीवी तेरी बेटिंग लिए है कौन करेगा हमारी मदद मुझे परफड़ाता भष्टाचार मुझे धरधराता है किसी एलेक्शन में, कलेक्शन, कर्रेप्शन, कमिशन, मेनुपिलेशन और वायलेशन, इनको रोकना ही मेरा काम है, मेरी आखों के सामने से, जुर्म कभी पचके नहीं जा सकता, RDX को गुसा मत दिलाना, क्योंकि जिसने भी मुझे गुसा दिलाया, मैने उसे पेला, मेरा सिर्फ एक ही मुक्का, सौ मुक्य के बराबर है, जिसे भी इसका सामपल चाहिए, लाइन लगा के खड़े होई, जा, यह क्या, तुने बोला था ना, यहां कर डालोग के, बड़े-ब हर बात पे पंच मारते रहते हो, मेरा पंच भी बता दो, बोलो मुझे शोर कम पसंद है, खुन खराबा ज्यादा, यह ज्यादा नहीं हो जाएगा, अगर ऐसा नहीं किया, तो मारे जाओगे, वैसे कौन सा बचने वाला हूँ, हेई, खुन खराबा मुझे कम पसंद है, और शोर शराबा ज्यादा, इसके पहले की मेरा दिमाग सटके, दूस अटक, यह पंच फुस्की हो गया, आगे क्या करूँ, मिठाई का डबा दे दो, ठीक है, ये लो, मिठाई, और जाने से पहले टायलोग मत बूलना, अगर मिठाई मांगोगे तो खीर दूँगा, मुझ बन कर दो, जो कर दो, आगे कर दो, ठीक हो गया, और भोड़के एसके फोग गया, पताए क्यो नहीं मिठाई की टिपे में बॉम्म था, कुछ बाते सप्राइज होनी चाहिए, मेरे सप्राइज रख दिया ओगा उन्होंने, क्योंकि मैंने उनके अटने पर दो पूला, बहत अर तुम तो बिना पैसो के कोई काम नहीं करते ना तो इसकी मदद मुफ्त में क्यों कर रहा हो ची जी ऐसे काम करते हो जाओ यहां से यह वैसे भी काम करता है या दे तुम्हार ब्रेक अप वो भी इस नहीं करवाया था सुरी प्रितर लेकिन उस कनेक्शन को जोड़ा भी मैंने ही तो बाद में देख लूंगा सर हमें निकाल यहां से बहुत काम करने है तो आरे पास बहुत काम होंगी लेकिन मेरे पास एक ही काम है और वह काम मुझे तमाम कर रहे है जो मैं अपकी सिफारिश नहीं करता तो आपक अपने साथ तो रख सकते हैं वैसे देखने में तुम भाड़े का बॉड़िगाड लगता है यह जो ताल अलग है उस ताले की चावी किसके पास आपके पास सर यह शेहर थोड़ा अलग है जगह साफ करने के लिए कच्रा नहीं जलाते बस्ती जला देते हैं तिवाली में पटाके नहीं पोड़ते बॉड़ते हैं तुम मुझे बता रहे हो की डरा रहे हो अगर आप हिम्मत से बात करेंगे तो आपकी हिज़त करेंगे हिम्मत कैसे दमकी दीजे फिर मिठाई का डपा दीजे ओके मैं अपनी चाल चलो मैं जो कहूंगा वही आपका हिंगे प्रॉमिस कीजिए आपके लाइफ की गारंटी मेरी हो गया प्रॉमिस वालों ने पशुपती से पंगा लिया था अगर आपने भी लेने की सोची तो फोटो लगाने जगह भी नहीं बची तो मैं तुम्हारा प्रोमोशन नहीं चाहिए क्या है तो रानिक के भूशिच कर रहो गया क्या असर हो रहा है बहुत सारी लोगा है इसे की बाहरात में आया होंगे आपकी अंतिम्यातरा के लिए आए कौन है ओ आई आटे में आकर हमी को बंग है आँ ए ए दो है ने नहीं आई यही रोग में और लोगों को लेके आठाओ अब रोगा चले गए क्या है वने काफी बिलानी बागे रहे थी तिक्या आख तुमारी वज़े से मैं यून 10-15 से बच सका हूं कल 100 लोग आ जाएंगे तो मैं क्या उखाड़ूगा अँ मैं हू मैं रहूं नहीं तुम इना में रहूं ना रहूं volruit मेरी जि्दिकी तो परबाद कर दीए मेरी जीद के बाद सब ठीक हो जाएगा त इस दिन आपने संजे को घर से निकाला आप उसे दिन हार गई थी माया रुको माया मुझे लगता है हमें संजे को फिर से बुलाना चाहिए मुझे भी वही सही लगता है एक छोटी सी गलती के लिए वो लोग बहुत भुगत चुके हैं पापा का कतल तुम्हें सिर्फ एक छोटी सी गलती लगती है हमारे पापा नहीं रहे ये बात तुम भूल सकती हो लेकिन म मैं ना भूलूंगी ना माफ करूंगी कि अर्ट एक सचाना गायब हो किया गायब नहीं हुआ मुझे पता है वह इस वक्त कहां होगा है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ मेरा दिया हुआ वादा वह अकेला था क्या ते हो कैसी धुलाई किया हमारी अंदेरे में इतना पिट गए सोचो दिन की उजाले में क्या हो जाता है उसका बॉड़ी और मसल पाउर मैच नहीं करता है देखने में एकदम सुखा खाकरा लगता है लेकर मारना शुरू करता है तो खाकरा ढुकला फाफड़ा सब बाहर आ जाता है सही बलो मैं और अपने परिवार को सुखी देखना चाहते हो तो मुझे बहुते ना है आपका सत्वा गया वो मिठाई का डबा नहीं है तुमारी कबर है सईयूकता मारम के खिलाब बकवास की दी ना तुमने उसका बदला लेने आ रहा है अगर जिनदा रहना है तो जाकर उसके पाऊँ पड़ा अपनी जिनदगी की भीक दो अगने माफंगूना तो मेरी दूचली हो जाएगगी पलिक के सामने माफंगूना तो वढ़ जो मुझे माफ कर देगा क्यूंकि Онेता है मुझे माफ कर दादीग यहां कि चड़कों यह बोरिजनल दाई ता वह भी गया मैं बो पशुपती जी जो हुआ था उसमें मेरा कोई हाथ नहीं था यही तो बहुत है नहीं तो जर्फ एक महुरा था चाले तो यह चल रहा था आप डेश्यक वे में जातीवाद का मुद्दा उठाया और इसी कहने पर स्कूल के बच्चों के ऊपर बैनर फिगर आगा है ता इसका मैं क्या करूम मुझे अधना काम करने दे यह मिठाये के दिया आपको सबस्तों बता दिया फिर आप क्यू मुझे बादना चाहते हो मुझ कि चले जो यहां से लोगों की भावनाव से खेलते हो शरम नहीं आती जबना कुछ करे ही लोगों का बांड़ा पोर देता है सब्सक्राइब कर दोगे तो हमारे पास क्या बचेगा तो क्या इलेक्शन में हरके उसके घर का नौकर बनू यह चाहते हो तुम तो आप उन्हें पैसे बाटके इंका वोड़ खरीदोगे अगर साल से लोगों को पैसा खाते हैं अब अगर उसमें से कुछ कुछ हिस्सा लोगों को वापस कर दें तो वो हमें जरूर वोट देंगे एक काम करो सारे लिपाफों में हजार के नोट डाल कर वोट तक पहुचा दो आज के आज उन्हें पता किसे चलेगा यह हमारे हैं हर लिपाफे में हमारी पार्टी का परचा रहेगा उस पुलीस वा हारा तो गुस्से से मारेगा कुछ भी हो मरना तो मुझे है एक्सक्र मीं है हलो संयुकता देवी के आदमी गावालों में पैसा बाटने के लिए पांच लाख रुपे लेके निकले हैं सच में और नहीं तो क्या बात है मैं भी निकलता हूं तुमारी आंटीयों को अरेस्ट इतने यकिन से कैसे कह रहे हो अपको यकिली है क्या ए गाड़ी स्टार्ट करो निलगेगा पुझा जा चुके है जब की तरह मुझे उल्लू तो नहीं बना रहे है न सर उल्लू की इंसल्ट मत कीजे बोदे को आ रहे है इसको गयर काम करने से मैं रोक सकता हूं क्यूंकि मैं इस मॉडरन जमाने का वीपिशन देख देख दे जाओ क्या होता है इसे रोकेंगे कैसे रोक लिया अब मेरा बट देख और ये तो पशुपती के लोग है पशुपती के आदमियों को भाड़े पिलेके तुमारी आँटी क्या भंगार का बिसनेस कर रही है इस पर तो पशुपती की फेस्बुक वाली सेल्ट क्या बात कर रहा है हलो तू अपनी हरकतों से बाद नहीं आएगा अरे तेरा माल रूपने की हिम्मत कैसे हुई तरी तू नहीं बचने वाला कमचा वह गलती से मिस्टिक हो गई आप अपनी गटिया चाल के वारे में मुझे बतातों देते मैं खुछ जाकर आपका काम कर देता तू पुलीस है ना अब तो मैं अपनी वफादारी साबित करके रहूंगा उसके बाद यापके सामने आकर आपको मिथाईे खिलाओंगा अबेता आप अबे चल पंचर निकाले में मदद करस्मपले मैं तुमरी कोई मदद नहीं कर सबदेट कर सब्सक्राइब कर ने वाली है अब तो कुछ काम कर ले तू कर ले तो कर मुझे कर ऐसां ज़िए बुचर कर ले की आपकास थे आपकास एक्यां आपको बाट दिये हैं ताकि वो आपको जाली वोट भी दे सकें यह जो बचे हुए कवर हैं इन में जो पैसे बचे हैं उसे जमा करके आप चार जोड़ी नए कपड़े सिलवा दीजेगा इनने तुम रख लो ठीक है मैं पर्दे में से शर्ट सिलवाऊंगा सर जी क्या हुआ आपने गल्ती से साडी में फोटो तो नहीं खीचवाई थी यह अरे आपके आदमी सौसो किलो के लेकिन उनका दिमाग सो ग्राम तक का नहीं है एग्जैंपल देखे बताता हूं हर लिफाफे में आंटी की फोटो है आपकी फोटो नहीं तो वो टूनी को मिल कर रहे दें कोई जरूत नहीं हम अपना काम कर लेंगे तुम जाके बासुरी बजाओ तो यह उन बेमानों का काम है बता साले मेरे बंच कहां गए जोड़ूगा नहीं उसे एलेक्शन हो जाने दो हम जीदेंगे ना पापा है मैं मेले बनू या ना बनू उसका संदी जरूर बनूगा उसको धूल चटाके उसका गुरूर तोडूँगा है अब जैसा आपने कहां मैं ट्रकों में घुंडे ला रहा हूं सीधे सही उर्ता के घर जाओ मैंने सारा इंतजाम कर दिया है उसको तुमारे बारे में पताना चले मैं भी आ रहा हूँ हूं अब या तो आर या पार लेकिन उससे पहले मैं उस पुलिस वाले से निप्टूंगा नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है यहां सब कुछ ठीक है मैंने सब कुछ सेट कर दिया है तुम बस लड़कियों को लेने आ जाओ उके अंकल तुमने क्या सेट कर दिया मैंने पीछे का दर्वासा खुला रखा है और लड़कियों को प्रोग्राम समझा दिया इससे जादा क्या कर सकते हैं जल्दी आओ शुकर है यहां पर मामी क्या करेंगे तुम उसकी चिंता मत करो मेरी बात सुनो बशुपदी कर अच्छा किया हमने लटकों को यहां बोलाया है अपनी अपना काम कर दिया बाकिवगवान भरोस है खरकी बाहर तो ऐसी प्री लगी हुई है जैसे कूछ續 लगी हो अबल़कियों को कैसे बीच्चे गया जाई है मुसहű बहतर है मामा देखने में डीले डाले से लगते हैं पर प्लानिंग उनकी सॉलिड है कितने लोगों को बुला है यहां पर करने का वक्त नहीं है घर वापस चलो मैं नहीं जाओंगी कोई पापने यहां बेज और तुम घर वापस बेज रहे हैं चलो हम किसी मंदर में जाकर शादी कर लेते हैं आंटी मुझसे नफरत करती है यह करूंगा तो नफरत बढ़ जाएगी फिर यह परिवार कभी एक नहीं हो पाएगा है मेरी बात मानो माया अधा अजया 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 अगर इसका मूँ खुला तो हमारी सांसे बंद हो जाएगी एक सिकंड रूख यह लिफ पानी इतना मुद्धर निकालेगा कहां? माया? माया? वो यहां नहीं है, संजय के पास गई तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई उसे वहां मेजने की? अंदर क्या हो रहा है? कुछ सुना ही नहीं दे रहा है तुम्हें मालूम है? क्या प्रॉब्लम है? क्यू चिला रही है? भाई, फ्रिज में और भी बोटल ने थी क्या? नहीं सिर्फ एकी बोटल थी मैडम को लगा पती पानी पीकिया उन्हें ठंडा पानी पीने की आदत है इसलिए चिला रही है बेडी की खुशे के लिए हिम्मत नहीं बलकि दिल में प्यार होना चाहिए अब तुम भी मुझसे बगावत पर उतर आए मैं कहती हूँ इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा अरे भाई एक बात बताओ यह घुश्य से उंगली क्यों दिखा रही है क्योंकि वो बोटल भरके रखना भूल गया ना इसलिए धंकी दे रही है तुम सठ्या गय हो क्या क्या हुआ सब ठीक है लेकिन किसी को पानी पिलाने से तो पुन नहीं मिलता है खुद की बोतल से पिया होता दो अब उसकी बोतल से पिया तो पाप तेरे सर लेकिन भाई दिया तो तुम ने था ना तुसे सेर देंगे तो पीलेगा क्या माया चली गई तुम जानते हो नहीं मैडम मैं नहीं जानता नहीं जानती तो पघार चुबाती लेते हो जब तक जोर नहीं मिलता तब दो को चुपने ही बैठेगी पानी पिया है कोई खुन तो नहीं किया ना फिर में मैं उसके पैरों में पढ़कर माफी माँग लेता है मेरे लिए खांदान की इज़त सबसे बढ़तर है वाप रहे वाप इतना खुसा अब पता जी क्या करने गई है तो मारे हो मैंने इससे पहले ही का था पानी करिद ले पानी कर ले मगर यह नहीं माना नहीं छोड़ा मुझे रूप जा रही हूं जाने तो मुझे जाने तो यह पापी मैं ही हूं मैं ही हूं इसका मतलब अपने दुश्मनों से घरे हुए हम तो बुरी तरह बस गये मामा अपने दो आदमी और है उन्हें भी बचा लीजिए ना तो किसकी बात कर रहा है उन दोनों की पकड़ो उन्हें वह मेरे आदमी थोड़ी है उसके आदमी है को जब को अब हो और दो एक सरे दूमारी बेटी ने होने वाली महो वह यहाँ नहीं है उस दिन वादाoud खरके आज उसे मु कर रही हो यही था तुम्हारा प्लान उस दिन तुम्हारे बाप को मारने के बाद अगर मैं तुम्हे भी मार देता तो आजे नावबद ही नहीं आती बेटी आपको जीते जी मैं इमेले नहीं बन सका है आउसर देखो यह क्या हो गया जैसा मैंने चाहा तुम्हारे बाप की गद्धी भी हासिल कर ली इस दिन से आज तक मैं ही रहा हूँ लेकिन आज तक लोग मुझे तुम्हारा नौकर ही बुलाते आए हैं पर आज के बाद मैं तुम्हारा सम्धी केलाऊंगा अगर मैं हरूंगी तो ना उम्रेगी तो भी पिरी पामा आंटी कि अपर किसने हाथ उठाए मेरे बापा ने उठाया क्या अगर लेगा बे ये तो खाएगा मेरे पापा के लिए शामनाच जी भगवान थे मेरी आंटी इसको उन्होंने बहन जैसा प्यार किया उन्हें नाजों से पाला एक भी घरोच उन पर नहीं आने दिया और उन पर तुमने हाथ उठाने की हिम्मत करें वकली आगा आगंगे आप पानी की बॉटल के लिए इतनी दुलाई पाणे में पानी की जगे अथिसरे नाता था मेरा मामा और आज उसी पानी के लिए उसकी दुलाई हो रही है विना मैंने क्या कुछे मारी है उससे क्यों बात के ज़से इसके फाइट देखकर चाइना का कंफु याद आगया यह है असली मर्द इसे ऐसे फाइट करना मैंने ही जिखाया है पांच मिनिट रुख जाओ तुम्हें भी एक डेमो दिखा देता हूँ जिखो वहारे लिए चान पर खेल कर लड़ रहा है मेरा तो दिल करता है कि इससे अपनी बिटी की शादी करवाई तो और उसे ले आए मैंने काव वालों के साथ ने बोला तो नहीं जड़ी कर के आऊंगा अब निचे उतारों तो नो मारने के लिए बखने मिल गए इन दोनों ने जब भी मेरी मदब की है हमेज़ा मेरा पत्न काटा है रुख जान ना मार दूंगा इसे तो मार दे ना कैसा आदमी है उच परवह नहीं तरी ये एक नंबर का कमीना इंसान है पहले इसने मेरी गर्फरेंड चीन ली थी फिर उटी मेरी नौकरी भी चीन ली थ क्या सॉलिड पीस है या कहा है मैं लकडी की बात कर रहा था आप भी कम नहीं है उनकी हिम्मत तो देखो पुलिस वाले कोई बान दिया मुझे अपनी लाइफ का सच्चा प्यार यहां क्लाइमेक्स में आके मिलेगा सोचा नहीं था और इसकी प्यार का रोल में रोज खाना चाहता है स्कून बलकी कुट्टी किदर बज़े यह राट हो चोट तो नहीं लगी यार के रोल में ये सॉस बाकी था पट्टे बानती हो जाए पूरी दुनिया कट्टी कर जाए तेरे साथ कट्टी बट्टी नॉन्चवट्टी खिलूगा यू हॉट्टी यू हॉट्टी यू हॉट्टी क्यों कभी छूट रही है क्या तो फिर घर में एसी लगाते ही क्यों अच्छा ये बताओ वो लाल छड़ी मैदान खड़ी दुश्मनों पर जो भारी पड़ी दिखने में है फुल जड़ी बताओ वो कन्या कौन है इस गर के छोटी बेटी है चोटी बेटी है मुझे लगा तीन भाईयों को तीन पत्निया मिल कही है लेकिन यहातो एक छोटी पीस बाकी है वो छोटी जो बनाएगी मेरे खंडाल गोटी है मुझे बınाएगी किति बाएगी दें के बाईगी मेरे बाईगी सिर्फ एक नहीं पूरे पांच हजार लोग मंगवाए हैं तुम्हें मौद के घाट उतारने के लिए अब दिखाता हूं तुम्हें मौद का तमाशा आजा बाहर कि आजाओ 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 आरे आओ ना अब यह हमारे ग्रूप का लीडर है और तुने हम लोगों को उसी को मारने के लिए पलाया और पैसों में नहीं असली मर्द में होतार वो तूने ही संज्य है तुम्हारे पापा को जूटी इल्जा में फसाने वाला और तुम्हें अपने परिवार से दूर रखने वाला यही दरिंदा है अब तो लेने के देने पड़ गए मर गए मेरी किसमत में पास्ता तो क्या देसी नास्ता भी नसीव नहीं है तुम्हारे नहीं है